Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. कैसे हो आप सब? Hope you all are doing great. मैं हूं shainy और ये वाला मैंने लुक क्रिएट किया है specially for new year party. आप चाहें तो इसे इंडियन ड्रेसेस के साथ भी कैरी कर सकते हो। लुक को क्रिएट इस लुक को क्रिएट करने के लिए सबसे पहले मैं यूज़ कर रही हूँ अल्प गुडनेस का Cucumber Toner. ये हमारे फेस को हाइड्रेशन देता है, ब्राइटन अप करता है। नेक्स्ट स्टेप के अंदर मैं यहाँ पे टेप का यूज़ कर रही हूँ, जिसे मैं अपनी आइज़ के कॉर्नर्स के ऊपर अप्लाई कर दूँगी, जिससे आई शेडो का जो शेप है वो काफ़ी अच्छा लगे। सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है Swiss Beauty की eyebrow Pallete. इसमें से मैंने जो डार्क ब्राउन वाला शेड है उसे लेके एंड छोटे से ब्रश की हेल्प से अपनी eyebrow को शेप दे रही हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ पे कॉर्नर से स्टार्ट कर रही हूँ एंड then last तक लेके जाऊँगी इसे। नेक्स्ट इस पुली की हेल्प से इसे अच्छे से कॉम कर देंगे, जिससे फिनिश काफ़ी अच्छी मिलती है। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ Swiss Beauty की कंसीलर Pallete. इस Pallete में से मैं सबसे लाइट शेप देके सबसे पहले अपनी eyebrow को शेप दूंगी एंड नेक्स्ट अपनी पूरी आईलिड के ऊपर सबसे लाइट वाला जो कंसीलर है वो अप्लाई करूंगी। नेक्स्ट इस कंसीलर को मैं मेबेलिन फिट मी के कॉम्पैक्ट से सेट कर लूँगी, जिससे कि जो डेफिनेशन है आई शेडो की वो काफ़ी अच्छी मिले। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ जैकलिन हिल की Eyeshadow Pallete. इसकी पिगमेंटेशन काफ़ी अच्छी है। आ, सबसे पहले मैं यहाँ पे ट्रांजिशन शेड ले रही हूँ। ये वाला सबसे लाइट महरून सा शेड है, जिसे मैं अपनी क्रीज लाइन के ऊपर अप्लाई कर रही हूँ। नेक्स्ट थोड़ा सा डार्कर शेड लेके मैं इसे अपने आउटर we के ऊपर प्लेस कर दूँगी एंड then मैं थोड़ा सा आगे की तरफ मूव करूँगी आई शेडो को। एंड नेक्स्ट यहाँ पे मैंने गोल्डन शेड लिया है, जिसे मैं अपनी इनर कॉर्नर से होते हुए आईलिड तक अप्लाई करूँगी। फिंगर की हेल्प से ना पिगमेंटेशन काफ़ी अच्छी मिल जाती है हमें। नेक्स्ट मैं सेम ब्रश से दोनों को मर्ज कर दूँगी। नेक्स्ट मैं यहाँ पे डार्क ब्राउन शेड ले रही हूँ, जिसे मैं आईलाइनर की तरह अपनी आईज़ पे प्लेस कर दूँगी। यहाँ पे मैंने फ्लैट एंगुलर ब्रश की हेल्प से आईलाइनर को ड्रॉ किया है। नेक्स्ट मैं यहाँ पे अपनी टेप को हटा रही हूँ and then you can see कि मेरी आई शेडो को कितनी अच्छी शेप मिली है। नेक्स्ट मैं यहाँ पे Swiss Beauty की आई लैशेज़ को अप्लाई किया है मैंने यहाँ पे। ये बहुत अच्छी आई लैशेज़ है, कंफर्टेबल है। एंड नेक्स्ट मैं यहाँ पे वेट वाइप्स की हेल्प से जो फॉल आउट हुआ था ना आई शेडो का, उसे अच्छे से वाइप अप कर दूंगी ताकि मेरा फेस एकदम क्लीन हो जाए। एंड नेक्स्ट मैंने यहाँ पे टोनर भी अब वापस अप्लाई किया था। एंड नेक्स्ट यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ शुगर का इल्यूमिनेटर, जिससे कि मुझे अपने जो चिक्स हैं वहाँ पे थोड़ा सा ना you know glow मिल जाए, ताकि जो मेरा बेस मेकअप है वो उभर के आए। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ ब्लू हेवन का फ्लॉलेस प्राइमर। ये सिलिकॉन बेस प्राइमर है। इसे मैं सबसे पहले अपने टी जोन पे फोकस करते हुए अप्लाई करूंगी एंड then मैं इसे अपने ऑल ओवर फेस के ऊपर भी अप्लाई कर लूँगी, जिससे कि जो मेरा फाउंडेशन है उसे एक अच्छा बेस मिल जाए, जिससे कि वो अच्छे से ब्लेंड हो जाए। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ लोटस का Whiteglow DD Creame. ये विंटर्स के लिए मुझे काफ़ी अच्छी लगती है। अगर आपकी ड्राई स्किन है ना तो ये आपके लिए बेस्ट है, DD Creame है। अगर आप फाउंडेशन अप्लाई नहीं करना चाहते हो तो ये आपके ऊपर काफ़ी सूट करेगी। पहले मैंने इसे ब्रश की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड किया एंड then मैंने इसे ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से अपने फेस के ऊपर ब्लेंड कर दिया ताकि कोई हार्श लाइन ना दिखे। नेक्स्ट मैं जो सेम जो Swiss Beauty का मैंने कंसीलर Pallete था ना, उसके अंदर से ही लाइट शेड लिया एंड अपने पूरे फेस को कंसील कर दिया एंड जो जो एरिया मैं हाईलाइट करना चाहती हूँ वहाँ पे भी मैंने ये जो लाइट शेड का कंसीलर है इसे अपने ऑल ओवर फेस के ऊपर अप्लाई कर लिया है। And then same beauty blender की हेल्प से मैं इसे अच्छे से ब्लेंड करूँगी। अच्छे से ब्लेंड करना बहुत इंपॉर्टेंट है, नहीं तो आपको ऐसे हार्श लाइन दिखेंगी आपके फेस के ऊपर और फेस ऐसे केकी केकी फील होगा। नेक्स्ट जो सेम कॉम्पैक्ट फिटमी की हेल्प से मैं अच्छे से अपने बेस मेकअप को सेट कर लूँगी। ये वाला भी काफ़ी अच्छा कॉम्पैक्ट लगता है मुझे, विंटर समर्स आप कभी भी यूज़ कर सकते हो, मेरे फेस पे तो काफ़ी अच्छा सेट जाता है। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ प्लम का नेचर स्टूडियो काजल, जेड ब्लैक कलर है, काफ़ी अच्छा काजल है, नेचुरल है और स्मज प्रूफ की बात करें तो ये हल्का फुल्का सा निकल ही जाता है, बहुत ज़्यादा स्टे नहीं रहता है। नेक्स्ट जो मैंने सेम Eyeshadow Pallete में से डार्क जो महरून कलर था उसे लिया एंड then मैंने इसे जो अपने लोअर लैश लाइन के ऊपर प्लेस किया एंड इनर कॉर्नर के ऊपर मैंने यहाँ पे जो लाइट गोल्डन शेड लिया था वो अप्लाई किया। नेक्स्ट मैं यहाँ पे अपने फेस को एक कट देने के लिए मैंने यहाँ पे शुगर Pallete शुगर की Pallete में से कॉन्टोरिंग की है। नेक्स्ट सेम Pallete में से मैंने ब्रश लिया है एंड इसके जो क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। देन तो आप मुझे काफ़ी वीडियोस के अंदर यही यूज़ करते हुए देखोगे। एंड सेम Pallete में से ही मैंने यहाँ पे हाइलाइटर को अप्लाई किया है अपने चिक बोन्स के ऊपर एंड देन अपने फोरहेड पे, नोज़ पे भी एंड लिप्स के अराउंड भी थोड़ा बहुत मैं इसे अप्लाई करूँगी। काफ़ी अच्छा लुक देता है, पिगमेंटेड है, बहुत ज़्यादा पिगमेंटेड है, सिर्फ पिगमेंटेड नहीं है, बहुत ज़्यादा है। एंड इसे मैं अपने ब्रोबोन पे भी अप्लाई करूँगी एंड जो आइज़ के इनर कॉर्नर्स है वहाँ पे भी अप्लाई करूँगी। यहाँ पे अप्लाई करने से ना हमारा मेकअप काफ़ी अच्छा लगने लग जाता है। नेक्स्ट मैं यहाँ पे मैं लोकल मार्केट से ही लिप शेड लिया था तो इसका लिंक तो मैं नहीं दे पाऊँगी, बाकी प्रोडक्ट्स का मैं लिंक मेंशन कर दूँगी। Hope you like my video and please like, share and subscribe to my channel. Thank you so much. Bye bye.